नमस्कार दोस्तों, आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक्स का आज का मैं डिस्कशन करने जा रहा हूँ, जिसके जिसका नाम जो है है ना काइनेमेटिक्स है। इसके अंदर जो है सब टॉपिक्स जो होंगे उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि काइनेमेटिक्स में काफ़ी सारे टॉपिक्स आते हैं। वन पहले तो बेसिक चीज़ें आती है, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशंस, उसके रिलेटेड ग्राफ, उसके बाद वन डी मोशन आती है, then to D motion होती है। जैसा कि तो हम लोग आज डिस्कस करेंगे काइनेमेटिक्स में कुछ सब टॉपिक्स को लेकर टू डायमेंशनल मोशन, ठीक है। इसी पे आज डिटेल में डिस्कस करेंगे, एक टॉपिक्स को लेकर करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। इसमें करीब करीब Jee mains में आपके दो हज़ार तेईस में बारह क्वेश्चन आ चुके हैं इससे रिलेटेड, सिर्फ ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन को लेकर। इसलिए मैंने इसी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आज सेलेक्ट किया है। इसके बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगी दूंगा। तो सबसे पहले ये है टू डायमेंशनल मोशन। तो सभी बच्चों से मैंने पिछले कई सालों से ये पूछता आता हूँ बैच में कि बेटा टू डायमेंशनल मोशन होता क्या है, तो सभी बच्चे मैथमेटिकली जवाब देते हैं, ठीक है, फिजिक्स के अनुसार से जवाब नहीं देते हैं। जैसे मैं आपसे ही क्रॉस क्वेश्चन करूं कि टू डायमेंशनल मोशन होता क्या है, तो आप क्या बोलोगे मेरे से कि सर अगर एक्स और वाई दोनों प्लेन में अगर मोशन होता है तो ये टू डायमेंशनल मोशन होता है। ये बात सच है, लेकिन ये आप जवाब हमसे मैथमेटिकल जवाब दे रहे हो, फिजिक्स के अनुसार जवाब नहीं दे रहे हो, ठीक है। कोई <coughs> कोई पार्टिकल जो है अगर वाई जेड में मोशन कर रहा है, अगर ये इसको आप वाई एक्सिस मानते हो, इसको आप जेड एक्सिस मानते हो, इसको एक्स एक्सिस, अगर इस प्लेन में मोशन करता है वाई एंड जेड में, तो आप टू डी मोशन भी बोलते हो, ठीक है। लेकिन ये जवाब जो है आपका, मैं जैसा बोला कि ये आपका मैथमेटिकल आंसर है, ठीक है। फिजिक्स के अनुसार से मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा, अगर नहीं आती है तो उसको अपन समझेंगे, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर जो है मैथमेटिकल जवाब देते हैं, ठीक है। तो अब मैं इसीलिए इसी से रिलेटेड एक सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ, why two D motion. Two D motion होने की कंडीशंस क्या होती है, हमें फिजिक्स के हिसाब से आंसर चाहिए, ठीक है। तो टू डी मोशन होने के लिए मैं बेसिक शर्त मैं आपको बता देता हूँ कि सपोज मान लो दोस्त, अगर आपके पास वेलोसिटी इधर है, अगर एक्सेलरेशन इधर है ड्यू टू फोर्स, फोर्स की वजह से, लेकिन काइनेमेटिक्स में हम फोर्स की चर्चा नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ इक्वेशंस की ही चर्चा करेंगे, पार्टिकल का मोशन की चर्चा कर सकते हैं इस चैप्टर में। फोर्स की की चर्चा जो है हम लोग न्यूटन्स लॉ वाले चैप्टर में कर सकते हैं। इसलिए मैंने बोला कि मान लो कि ये एक्सेलरेशन किसी वजह से आई होगी, फोर्स की वजह से ही आई होगी। अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन में दोस्त आपके बीच का एंगल जो है, दोनों के बीच का एंगल अगर थीटा आ जाती है, ठीक है, जीरो और वन एटी डिग्री नहीं होना चाहिए, तो हम कह सकते हैं कि ये पार्टिकल जो है टू डी पाथ पे चलेगा। वो टू डी पाथ कुछ भी हो सकता है, जो आज इसके जैसा कि आपने जवाब दिया एक्स वाई मोशन हो, वाई जेड मोशन हो, एक्स जेड मोशन हो, तो वो मैथमेटिकल जो आपने आंसर दिया था। लेकिन फिजिक्स के अनुसार अगर मैं कोई पूछता है आपसे कि टू डी मोशन होने की कंडीशन क्या है, कब हम कह सकते हैं कि ये टू डी मोशन चलेगा, कब हम कह सकते हैं ये वन डी मोशन चलेगा, तो अगर ये जीरो डिग्री और वन एट्टी डिग्री हो गई तब दोस्त आपके लिए ये वन डी मोशन करेगा। जैसे मैं एक बार लिख देता हूँ, अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन इधर हो गई, यानी कि दोनों पैरेलल है, तो एंगल बेटा क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो ऐसे हालात में ये पाथ जो होगा पार्टिकल वन डी मोशन होगा। वन डी मोशन मतलब सिंपल वे में अगर समझना चाहो तो स्ट्रेट लाइन मोशन को हम लोग वन डी मोशन बोल सकते हैं, ठीक है। अगेन अगर मान लो कि वेलोसिटी x में है और एक्सेलरेशन जो है माइनस एक्स में है, अपोजिट डायरेक्शन जिसको बोलते हैं, है ना, एंगल के हिसाब से अपोजिट डायरेक्शन को वन एटी डिग्री बोलेंगे। ऐसे हालात में भी पार्टिकल जो होता है वो one D motion, one D path follow करता है, ठीक है। टॉपिक अपना टू डी मोशंस को लेकर है, तो इससे हम रिलेटेड चीज़ें, इसलिए हमने ये बात बोल दिया। इसी बहाने आपका वन डी के भी कॉन्सेप्ट जो है फिजिक्स के अनुसार से जवाब देंगे कभी भी कोई आपसे पूछता है तो, ठीक है। मैथ्स अलग चीज़ होती है। तो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन में कोई भी एंगल हो, थर्टी डिग्री हो, सिक्सटी डिग्री हो, इवन टेन डिग्री हो, फाइव डिग्री हो, अगर ये पार्टिकल के बीच में एंगल बन गया तो ये टू डी मोशन फॉलो करेगा ही करेगा। इनफैक्ट एक्सेलरेशन इधर हो, वेलोसिटी इधर भी हो, कितना भी डिग्री बन जाए उससे कोई लेना देना नहीं है, बस बशर्ते कि zero and one eighty degree नहीं होना चाहिए, तब ये टू डी के लिए, वन डी के लिए वो होता है और ये आपका टू डी मोशन के लिए होता है। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी समझ सकते हो। सपोज मान लो कि ये कार है कोई, ठीक है ना, या तुम ही दौड़ लगा रहे हो, अगर एक्स एक्सिस में वेलोसिटी दे रखा है, अगर किसी दूसरा कार ने आकर इस पे इस इससे कार से कोलाइड किया, यानी कि दूसरी जो कार है अगर फोर्स इधर लगाता है, that is force के वजह से जो एक्सेलरेशन आ गई इधर आ गई। अब एंगल कितना बन गया यहाँ पे दोस्त, नाइन्टी डिग्री हो गई। मैंने बोला कि एंगल कुछ भी होना चाहिए, जीरो और वन एट्टी डिग्री बस नहीं होना चाहिए। तो ये पाथ कर्व चलेगा, जैसे ही पाथ कर्व चलेगा वैसे मोशंस को हम लोग क्या बोलेंगे, टू डी मोशन बोलेंगे। In fact three D motion के लिए भी यही कंडीशन है, बट अपने सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा उस पर फोकस नहीं कर रहा हूँ। टू डी मोशन हो या थ्री डी मोशन हो, अगर पाथ कर्व चल रहा है, ठीक है ना, एक ही प्लेन में चलेगा कर्व तो उसको टू डी बोलेंगे। अगर जेड एक्सिस में भी अगर कर्व चलना शुरू हो गया, एक्स वाई जेड मेरा कहने का मतलब ये है, तो उसको थ्री डी मोशन करेंगे कहेंगे, ठीक है। तो ये कुछ कंडीशंस है जिसमें जिस जिसमें हमने आपको बताया why two D motion, two D motion की कंडीशंस क्या होती है, इसका खास ध्यान रखेंगे। कभी कभी ऑब्जेक्टिव सवाल में भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट्स पे आते हैं, इसमें टू डी मोशन में आगे डिस्कस करें तो मैंने जैसे बताया इस एक सब टॉपिक है टू डी मोशन, उसके अंदर ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्त। इससे JEE two thousand तेईस में अलग अलग पेपर्स में आप जाके चेक करना, करीब करीब ट्वेल्व क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जा चुके हैं। दूसरे चैप्टर्स में जो है मतलब कि ground to ground project two D में कई कंडीशन होते हैं। एक तो ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन होता है, एक हाइट से आप हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्ट करते हो, एक हाइट से किसी एंगल पे प्रोजेक्ट करते हो। तो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन है इसके अंदर भी, लेकिन हमने स्टार्ट किया ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन आज क्लास में, तो इससे सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व क्वेश्चन आ चुके हैं। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको देखते हैं। ठीक है, ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन में अब आप देखते हो डायग्राम कैसे बनाएंगे। सपोज मान लो ये एक्स एक्सिस है दोस्त, ये वाई एक्सिस है, एक कोई पार्टिकल हमने लिया, you speed से किसी स्पीड से हमें प्रोजेक्ट तो करना ही पड़ेगा, और किसी एंगल मान लेते हैं कि ये थीटा से प्रोजेक्ट किया। तो आप जानते हो ये सब नाइन टेंथ नाइन्थ क्लास में भी आपने ये ऐसे पाथ्स को देखा होगा। तो you angle से हमने एक्स एक्सिस के साथ एक्स को हॉरिजॉन्टल बोलेंगे, वाई को वर्टिकल बोलेंगे। तो हॉरिजॉन्टल के साथ जब भी एंगल बोलेगा तो एक्स एक्सिस के साथ आप एंगल ले सकते हो। ठीक है, you speed से थ्रो करेंगे तो ये पाथ कुछ इस तरीके से चलेगा। अब चेक चेक तो करें कि ये पाथ ऐसा कर्व क्यों लिया। तो बेटा ये वेलोसिटी की डायरेक्शन किधर है, इस डायरेक्शन में। चेक करें एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन जो होगा एम जी की वजह से आएगा, क्योंकि जब भी पार्टिकल एयर में होगा तो एक ही फोर्स लग सकता है, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स जो एम जी क्रिएट करे, अर्थ क्रिएट करेगा एम जी के रूप में। तो जैसे ही बेटा आप फोर्स लगाओगे एम जी, मास हटा दो तो क्या बन जाएगा वो एक्सेलरेशन। ठीक है, क्योंकि force is equal to M A होता है। तो एक्सेलरेशन यहाँ पे जी हो गई। अब देख सकते हो कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में एंगल कितना बना। मैम ने हमने तो अभी फिलहाल एज्यूम किया था थीटा, और ये बेटा आपके लिए नाइन्टी डिग्री हो गई। तो टोटल एंगल कितनी होगी, नाइन्टी प्लस थीटा। हमने बोला उससे कोई मतलब तो है नहीं आपको। टू डी के लिए कंडीशन हमने क्या बोला था कि कोई भी एंगल हो सकता है नाइन्टी या नाइन्टी से ज़्यादा, उससे कम एंगल बस होना चाहिए। इनफैक्ट आपका टू डिग्री भी हो तो भी आपका टू डी मोशन चलेगा, बस एक ही शर्त है वन डी के लिए जीरो और वन एट्टी डिग्री नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब आते हैं जैसा कि अभी आपने पाथ में देखा है ना, तो नाइन्टी प्लस थीटा है तो ये पाथ टू डी चलेगा। अब देखो जिधर एक्सेलरेशन होगा ना पाथ उधर ही टर्न करेगा, ऐसा नहीं कि पाथ ऊपर की तरफ टर्न किया। ठीक है ना, एक्सेलरेशन नीचे है तो इस पार्टिकल को वो नीचे की तरफ झुकाना शुरू करेगा, इस इसलिए ये पाथ इस तरीके से फॉलो करेगा। हर पॉइंट पे देख लो, इस पॉइंट पे भी देखोगे तो एक्सेलरेशन पूछा जाएगा तो नीचे वर्टिकली डाउनवर्ड जी। ठीक है, यहाँ पे देखोगे मैक्सिमम हाइट पे तो भी हम कह सकते हैं कि जी की डायरेक्शन यानी एक्सेलरेशन की डायरेक्शन वर्टिकली डाउनवर्ड है। तो हर समय वेलोसिटी जो है टेंजेंट के रूप में हम ड्रॉ कर सकते हैं। कहीं पे भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में जीरो या वन एट्टी डिग्री हो, इसके अलावा कोई भी चल रहा है। यहाँ पे भी देख सकते हो वेलोसिटी ये है, एक्सेलरेशन ये है। ठीक है, थीटा चेंज हो रहा है लेकिन थीटा कभी भी जीरो डिग्री है या वन एट्टी डिग्री नहीं हो रहा है। इसका मतलब कर्व ही पाथ चलेगा, हर पॉइंट पे अपनी डायरेक्शन ये पार्टिकल चेंज करता चला जाएगा। ठीक है, तो इसको कंडीशंस इस डायग्राम के थ्रू भी आप बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे।
और इसके बाद साइन कन्वेंशन देखेंगे, वो एक अलग पार्ट है जो कैसे सॉल्व करेंगे सवाल को, लेकिन बेसिक चीज़ें हमने बताया। ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन देख सकते हो, यहाँ पे भी पार्टिकल जो था वो ग्राउंड पे था, लास्ट में भी जब पहुँचा तो ये ग्राउंड पे ही पहुँच गया। तो इसको टॉपिक्स का नाम दिया गया ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन, जिसमें कि इतने सारे ट्वेल्व क्वेश्चन आ चुके हैं JEE two thousand twenty three में, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं कि इस तरह के सवाल को कैसे सॉल्व करेंगे, इससे बेस्ड क्वेश्चन जितने भी आ चुके हैं उसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, कौन सा पहला स्टेप लेंगे, सेकेंड स्टेप लेंगे, थर्ड। तो देखा how to solve the problem, ठीक है। सबसे बड़ी समस्या तो यही आती है बच्चों को कि आप तो सोच लेते हो, सर तो सोच लेते हैं, उनको एक्सपीरियंस भी है कि कौन सा स्टेप लेना है कौन सा स्टेप नहीं लेना है, लेकिन आपको कैसे सोचना है, कैसे फर्स्ट स्टेप लेना है, सेकेंड स्टेप लेना है, कैसे आंसर तक पहुंचना है, जिस दिन आप ये सोचने लगोगे तो आपके लिए सब्जेक्ट काफ़ी आसान होने वाला है, ठीक है। इसलिए हमें जब भी हमने टॉपिक कोई सा भी स्टार्ट करूंगा उस समय मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि आपको सोचना क्या है, पहला क्या सोचना है, सेकंड, उसके बाद तो आपका आंसर की तरफ पहुंच ही जाएंगे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही होती है कि हम स्टार्ट कहाँ से करें, ठीक है। How to solve the problem. तो देख बेटा, अगर अभी जैसा कि हमने अभी डायग्राम बनाया था, ठीक है, ये पाथ कुछ इस तरीके से कर्व फॉलो करेगा। इनिशियल वेलोसिटी किसी स्पीड से तुमने थ्रो किया, ये एंगल थीटा है, एक्सेलरेशन के रूप में हमें जी मिल जाएगा, ठीक है। तो पहला स्टेप मैं तुम्हें बताऊं क्या करना है तुम्हें, ठीक है ना। फर्स्ट जो है component of initial velocity and acceleration, तुम्हें चेक करना पड़ेगा, ठीक है ना। Component of initial velocity and acceleration along किस डायरेक्शन में, टू डी मोशन हो रहा है, तो फिलहाल हम लोग क्या मान रहे हैं, x and y axis, along x and y axis, इसके अलोंग तुम्हें स्टेप लेनी होगी। अब क्या कंपोनेंट कर लेते हैं, चलो चेक करें। You x, इसका क्या मतलब हो गया, initial velocity in x direction में आपको you x मिलेगा। तो यू का कंपोनेंट लोगे तो दोस्त क्या होगा, you cos theta. क्यों, थीटा के साथ जो एंगल एक्स एंगल बनाता है उधर कंपोनेंट लेते हो तो कॉस आएगी। वर्टिकल कंपोनेंट यानी कि वाई में अगर तुम लोगे इनिशियल स्पीड का कंपोनेंट तो you sine theta, ठीक है ना। एक्स एक्सिस के साथ एंगल थीटा है इसलिए कॉस थीटा। बाकी जो रिमेनिंग एक्सिस है जैसे कि वाई एक्सिस है उसके अनु उसके अलोंग जो होगा you sine theta. ये आपका तो पहला पार्ट हो गया कंपोनेंट ऑफ you, यानी कि initial velocity along x and y. उसी तरीके से अब अपन एक्सेलरेशन के बारे में सोचते हैं, ठीक है। अब बताओ एक्सेलरेशन जो है एक्स में है या वाई में है या किधर है। तो जैसा कि पिछले डायग्राम में तुमने देखा कहीं पे भी जो है एक्स में एक्सेलरेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि इस पाथ को कर्व चलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? एम जी, ग्रेविटेशनल फोर्स है, और जी किधर लग रहा है? Vertically downward. Extra कोई फोर्स अभी फिलहाल नहीं दिया गया है, है ना, आइडेंटिकल सिचुएशन ले दे दिया गया है। अगर सपोज मान लो आगे चल के जब ट्वेल्थ क्लास में जाओगे तो अगर तुम्हें चार्ज पार्टिकल दे दिया, इस ब्लॉक पे इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया, तब हम कह सकते हैं कि एक्स में भी फोर्स आने की संभावना है। फिलहाल इलेवेंथ के टॉपिक्स है तो इसमें चार्ज और इलेक्ट्रिक फील्ड आने की तो कोई संभावना नहीं है, इसलिए ये इस पाथ को फॉलो करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? ग्रेविटेशनल फोर्स ही रिस्पॉन्सिबल है, और ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड लगता है। और जी की डायरेक्शन देख सकते हो वाई के जस्ट अपोजिट है, यानी कि अपन कह सकते हैं कि acceleration in y minus g है, क्योंकि ऊपर वाले को डायरेक्शंस को हम लोग प्लस बोलते हैं, नीचे वाले डायरेक्शंस को हम लोग क्या बोलेंगे? माइनस बोलेंगे। ठीक है, ऑरिजिन आप जान X and Y axis select कर लियो तो बेटा ये ऑरिजिन हो गई, नीचे निगेटिव, इसलिए वाई एक्स में एक्सेलरेशन जीरो। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन हमेशा एक्स में एयर में जब रहेगा तो जीरो ज़्यादा चांसेस होती है, जब तक कि कोई इलेक्ट्रिक फील्ड या कोई दूसरा फील्ड ना आ जाए। ओनली ग्रेविटेशनल फील्ड होगा तो हमेशा जो होगा आपका एक्सेलरेशन इन एक्स जो होगा वो जीरो ही होगा। किसी भी टॉपिक्स पे आप चले जाइए उसमें यही मिलेगा आपको। एक्सेलरेशन इन वाई हम विद साइन लिखेंगे माइनस जी, क्योंकि वर्टिकली डाउनवर्ड है, वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन क्या होता है? वेक्टर क्वांटिटी होता है, इसलिए विद साइन हमें लिखना चाहिए। ठीक है, यू वाई में देख सकते हो यू वाई का कंपोनेंट जो है you sine theta है वो ऊपर है तो पॉजिटिव ही लेंगे। You cos theta जो है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, इसलिए हमने यहाँ पे पॉजिटिव को ही प्रेफर किया है। अगर ये डायरेक्शन अगर यू नीचे होता किसी हाइट से प्रोजेक्ट करोगे तब यू का साइन हो सकता है कि एक्स में पॉजिटिव या वाई में नेगेटिव हो सकता है, वो अलग चीज़ है। फिलहाल आपको एक्स में पॉजिटिव वाई में पॉजिटिव, एक ए एक्स तो ऑलवेज जीरो होगा जब भी एयर में होगा और ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, ए वाई माइनस जी। तो ये पहला बेटा आपका स्टेप है। ठीक है, दूसरे स्टेप में अब आपको जो डिमांड होगा इसी से पूरा करना पड़ेगा। आपको जो चीज़ कैलकुलेट करनी पड़ेगी, सपोज मान लो टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करना है, मैक्सिमम हाइट कैलकुलेट करना है, रेंज, जो अलग अलग टॉपिक्स पे अभी देखेंगे हम लोग। जैसे फर्स्ट टॉपिक आ रहा है टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करो, ठीक है ना। तो टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, टाइम ऑफ फ्लाइट होता क्या है पहले ये जान लेते हैं। ठीक है, एयर में कितने फ्लाइट इन एयर, एयर में कितने देर तक पार्टिकल रहा उसी को हम लोग बोलते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट। तो यहाँ से चलना शुरू किया तो ये टी आपका जीरो हो गया बेटा, और जहाँ ग्राउंड पे वापस कोलाइड किया तो इसी को हम लोग टाइम ऑफ फ्लाइट को कैपिटल टी से लिखते हैं, स्मॉल टी से भी लिख सकते हो, टाइम है। तो ये हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, इस टाइम ऑफ फ्लाइट को कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, तो हमारे पास इक्वेशंस ऑफ मोशन लगा सकते हैं कि नहीं, तो जरा चेक करते हैं। अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है बेटा तो हमारे पास तीन इक्वेशन ऑफ मोशन है, v is equal to u plus a t, ये भी लगा सकते हैं, s is equal to u t plus half a t square, ये भी लगा सकते हैं, और थर्ड इक्वेशन जो है v square is equal to u square plus two s है। अब टाइम हमें अभी फिलहाल कैलकुलेट करना है, तो या तो v निकाल के बाद में t निकाल लेंगे, या तो s is equal to u t plus half a t square. लेकिन जब आप इससे जाओगे थोड़ा सा आपको हो सकता है है ना, समझने में दिक्कत आ सकती है डिस्प्लेसमेंट, लेकिन देखो चलो दिक्कत क्या, इसको समझ ही लेते हैं। अगर तुम बेटा अगर s is equal to u t plus half a t square लगाते हो सपोज, चलो सबसे टफ चीज़ें हैं ये, अगर लगाते हो तो मैं इसी से सॉल्व कर देता हूँ। अब तुम देखो कि पार्टिकल जो है कभी भी टाइम निकालना हो तो तुमने y में डिस्कस किया करो। अगर मैं एस वाई लिख दूं, इसका क्या मतलब है, displacement in y direction. U y लिख दूं, इसका क्या मतलब है, initial velocity in y direction. Motion को y में डिस्कस कर रहे हैं इन y, ठीक है। एक्सेलरेशन इन y direction, सब में y लिखेंगे, किसी में x नहीं लिख सकते हैं। अगर x में डिस्कस कर रहे हो बेटा तो आप x ही लिखो। अब डिस्प्लेसमेंट इन y कितना होगा, ठीक है, तो तुम खुद सोचो, h height गया होगा तो डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव h होगा, क्योंकि ये तुमने ओरिजिन मान लिया है। H height वापस नीचे आया तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो गई, जीरो। तो यहाँ पे जब भी ये वापस ग्राउंड पे टकराएगा तो एस वाई जीरो कर लो, ठीक है। एस वाई क्यों जीरो हुआ, एच हाइट ऊपर गए और वापस एच हाइट नीचे ही आ गए, यानी कि एक्स एक्सिस पे, ऐसे भी सोचो मैथमेटिक्स देख लो, एक्स एक्सिस पे क्या जीरो होता है, वाई जीरो होता है। पहले भी एक्स पे जीरो था, लास्ट में भी एक्स पे जीरो है, एक्स पे वाई जीरो होगा, इसलिए एस वाई जीरो। तो इसको कर दो तुम एस वाई को जीरो कर दो। ई वाई या तो ई वाई के रूप में रखना चाहते हो तो ई वाई रख लो, नहीं तो you sine theta जो अभी हम लोगों ने कंपोनेंट ब्रेक किया था, इसको यू वाई हो गया, ये तुम्हारा you x हो गया, ठीक है। अब रही बात, इसको कैपिटल टी चाहो तो कैपिटल टी लिख दो, प्लस हाफ ए वाई हमेशा माइनस जी होगा, वर्टिकली डाउनवर्ड है, कई बार मैंने बोल दिया, और ये कैपिटल टी स्क्वायर। देख सकते हो एक टी कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से टी जो होगा एक टी कैंसिल कर लो, या हाफ जी टी स्क्वायर को इधर ले आओ और टू से मल्टीप्लाई करो तो यहाँ से two u y upon g, ये आपका बेटा टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला हो गया। अब आप चाहो तो यू वाई का वैल्यू जो हमने कैलकुलेट किया था, क्या किया था, इधर आपका थीटा था तो यू वाई कितना था, you sine theta, तो two u sine theta upon g, ये टाइम ऑफ फ्लाइट का आपके फॉर्मूला मिल गया। देख सकते हैं, इससे भी चलोगे तो काफ़ी आसान है। ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं कि यहाँ तक का टाइम निकाल लेते हैं, जाने का टाइम उसके बाद वापस आ, आने का टाइम क्या होता है, सिमेट्रिकल होता है, इसलिए टू से मल्टीप्लाई कर सकते हो। जैसे मैक्सिमम हाइट पे वी वाई, वी वाई क्या है, final velocity in y direction. जब भी कोई पार्टिकल को प्रोजेक्ट करेंगे तो मैक्सिमम हाइट पे वेलोसिटी क्या होगी, जीरो होगी, लेकिन किस में, वाई डायरेक्शन में। ये टू डी मोशन है, एक्स में कभी भी वेलोसिटी जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है। तो तुम चाहो तो अभी मैं बताता हूँ क्यों नहीं जीरो हो सकता है। तो यहाँ पे we x हमेशा रहेगा और वो वो भी किसके इक्वल होगा, you x के, ताकि अगर ये भी अगर स्पीड जीरो हो गई तो पार्टिकल तो सीधा यहीं पे गिर जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तुमने रियल लाइफ में पत्थर को फेंक के देखे होगे, ये आगे जाके ही गिरेगा, इसलिए इसके पास स्पीड होगी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तभी होगी, ठीक है। वाई में जीरो होना जरूरी है, अगर जीरो नहीं होगा तो पार्टिकल लाइफ टाइम ऊपर की तरफ ही जाता चला जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं, उसको तो ग्राउंड पे आना ही है। इसलिए मैक्सिमम हाइट के समय वी वाई ऑलवेज जीरो होगा, या पत्थर को वर्टिकली ऊपर फेंको या किसी एंगल पे फेंको, फाइनल वेलोसिटी हमेशा वाई में जीरो होना ही होना है, ठीक है, मैक्सिमम हाइट पे, ठीक। तो वी वाई को बच्चा जीरो कर देता है, देखो कैसे, v is equal to u plus a t, मैंने बोला इक्वेशन ऑफ मोशन लगा सकते हो क्योंकि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। वाई वाई वाई, टाइम हमेशा वाई में डिस्कस किया करो, सबसे आसान होता है। वी वाई मैक्सिमम हाइट पे जीरो होता है, ठीक है ना। यू वाई को अभी हमने फिलहाल यू वाई रहने दिया, बाद में जाकर हम लोग you sine theta भी लिख सकते हैं। ए वाई कितना हो गई, माइनस जी विद साइन, ठीक है। तो यहां से देख सकते हो टाइम कितना आया दोस्त, you Y upon जी, कहां तक जाने का, मैक्सिमम हाइट जाने का। फिर बच्चे याद कर लेते हैं कि सर सिमेट्रिकल होता है, जाने और आने का टाइम सेम होता है, इसलिए total time of flight two t कर देते हैं, यानी कि two u y upon g, that is two u y के जगह तुम u sine theta upon g कर सकते हो। तो देख सकते हो अपनी अपनी कन्वीनियंट के अनुसार, या तो टू टी इससे निकाल लो, या तो टी मैक्सिमम हाइट तक जाकर निकालने के बाद सिमेट्रिकल होने की वजह से टू से मल्टीप्लाई कर दो। ये तुम्हारे पास एक रेडीमेड एक फॉर्मूला भी समझ सकते हो, अगर फॉर्मूला नहीं याद है तो इक्वेशन ऑफ मोशन भी यूज कर सकते हो। टाइम लगभग उतना ही होता है, बट बेस्ट रहेगा याद रखें, कॉमन चीज़ें हैं, आपको क्वेश्चन करते करते आपको ये फॉर्मूला याद हो जाएगा। तो टाइम ऑफ फ्लाइट ये पहला उसके अंदर था, और क्या पूछ सकता है नेक्स्ट देखते हैं मैक्सिमम हाइट, वापस से, ठीक है, मैक्सिमम हाइट पूछेगा तो ये बेटा आपको हाइट बताना है। तो अभी हमने बोला कि वी वाई मैक्सिमम हाइट पे क्या होगा, जीरो होगा। तो अगेन ये थीटा है, इधर यू वाई होगा, इनिशियल वेलोसिटी वाई में, इधर you x है। अब हमें हाइट निकालना है, तो कॉमन सेंस लगा, हाइट किधर आएगी, वाई में या एक्स में, वाई में ही हो सकता है, इसलिए वाई में डिस्कस करेंगे इन वाई, ठीक है।
हाइट निकालना है हमें, इनिशियल स्पीड मालूम है, एक्सेलरेशन आपको निकालने की जरूरत नहीं होती है। जब भी पार्टिकल एयर में होता है तो जनरली एक्सेलरेशन माइनस जी यानी कि वर्टिकली डाउनवर्ड होता है। तो ये एक अच्छी बात होती है टू डी मोशन में कि आपका जब पार्टिकल एयर में हो तो एक्सेलरेशन पे हम ज़्यादा टेंशन नहीं लेते हैं, ठीक है। फाइनल स्पीड मालूम है, इनिशियल स्पीड मालूम है, एक्सेलरेशन मालूम है, हाइट निकालना है तो बेस्ट रहेगा थर्ड इक्वेशन, ठीक है। इन्हीं इक्वेशन ऑफ मोशन को आपको यूज करना है। V square is equal to U square plus two S. Again हमने बोला हाइट निकालना है बेटा, तो वाई में डिस्कस करना है, तो सबके आगे क्या लिख दो, वाई लिख दो, ठीक है। अब क्या क्या तुम्हें रिजल्ट मालूम है इसमें रख दो, आंसर आ जाएगा। चल वी वाई क्या है मैक्सिमम हाइट पे, जीरो, जीरो का स्क्वायर कर दे क्योंकि जीरो तो होना ही है, अभी हमने बताया। ई वाई कितना है, ई वाई को ई वाई में ही रहने दो, ठीक है। Acceleration in y vertically downward है इसलिए माइनस जी रहने दो। एस वाई कितना ऊपर गया मैक्सिमम हाइट, वाई में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, that is called, ये एस जो होता है डिस्टेंस नहीं होता है, ये डिस्प्लेसमेंट होता है। तो कर्व चले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कितने हाइट ऊपर गया उससे फर्क पड़ता है, ऊपर है इसलिए प्लस एच। तो देख सकते हो विद साइन आपको हर जगह यूज करना है, ठीक है। तो यहाँ से टू जी एच इधर आ जाएगा आपका बेटा, और इधर हो गया यू वाई स्क्वायर, तो यहाँ से एच जो होगा u y square upon two g. तो देख सकते हो ये नेक्स्ट फार्मूला you के रूप में भी याद रख सकते हो। यू वाई की वैल्यू कितनी होती है, you sine theta. अब स्क्वायर है तो दोनों पे स्क्वायर लगा दे अपॉन टू जी, दोनों में से कोई फार्मूला याद कर सकते हो। वन डी में भी जब पत्थर को ऊपर फेंके थे तो तुम्हें याद होगा एच की value u square upon two g. समझ लो कि वही को क्वेश्चन है, you square के जगह यू वाई कर देना, टू डी में बस सेम आंसर आ जाएगा तुम्हारा। तो ये मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। जैसे कि पिछले क्ला पिछले टॉपिक्स में हमने बताया था कि वेलोसिटी x में चेंज नहीं होता है, चेक कर ले इसको भी, v is equal to u plus a t. तो x x x लगा दे, तुम्हें we x चाहिए किसी टाइम t पे या मैक्सिमम हाइट पे, जरा चेक करते हैं। You x, x कितना हो गई, जीरो है, x हमेशा जीरो होगा, x में एक्सेलरेशन होगा ही नहीं। तो तुम देख सकते हो यहाँ से क्या रिजल्ट आया, we x you x के इक्वल लगा, यानी कि you cos theta. Her point x में वेलोसिटी कभी भी चेंज नहीं होगा। तुम मैक्सिमम हाइट पे चले जाओ या रास्ते में भी you x we x जो होगा वो you x के इक्वल होगा, यहाँ पे भी जो होगा we x जो होगा you x के इक्वल होगा। जब ग्राउंड से कोलाइड हो रहा है तो भी we x you x के इक्वल होगा। एक्स में स्पीड कभी भी चेंज नहीं होती है, जो भी चेंज आना है वो वाई में ही आना है, क्योंकि एक्सेलरेशन किस में डायरेक्शन में बेटा, वाई डायरेक्शन में होता है। तो ये दो पॉइंट्स हो गए हमारे पास, time of flight, h maximum height और वेलोसिटी जो है कभी भी x में चेंज नहीं होगा, y में चेंज होगा, और फाइनल मैक्सिमम हाइट पे वी वाई क्या होगी, जीरो होगी। अब नेक्स्ट पॉइंट पे इस पे क्या पूछा पूछा जा सकता है, रेंज। रेंज का मतलब होता है कि कहाँ कितने दूरी पे जाकर एक्स डायरेक्शन में ये पार्टिकल वापस कोलाइड किया, ठीक है। ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन है, ऑरिजिन से चलना शुरू किया, एक्स एक्सिस पे कहाँ पे जाके ये कोलाइड किया, that is called range, ठीक है। ये तीन बेसिक फॉर्मूला है, इसके बाद स्पेशल कुछ बताएंगे आपको, जिससे कि बारह क्वेश्चन जो आया था Jee mains में वो सब क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। रेंज, रेंज का मतलब होता है एक्स एक्सिस में पार्टिकल जो है कितने डिस्टेंस पे जाकर गिरता है या कोलाइड करता है, स्ट्राइक करता है, उसी को बोलते हैं रेंज। अब तुम्हें कॉमन सेंस सोचो, रेंज किधर जाएंगे, एक्स एक्सिस में है ना, तो मोशन किस में डिस्कस करना है, एक्स एक्सिस में डिस्कस करना है। तो अब वापस लिख दे हेडिंग में इन एक्स में, ठीक है। डिस्टेंस चाहिए, कितना दूरी पे कोलाइड किया है, तो डिस्टेंस के लिए हमारे पास तीन ही इक्वेशन ऑफ मोशन है, ठीक है ना। तो S is equal to U T plus half A T square, अगर एक्स में है तो सबके आगे तुम एक्स लिख दिया कर, ठीक है ना। तो एस एक्स क्या हो गया, आर, जितना ट्रेवल करेगा, चाहो तो तुम एक्स लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक स्पेशल एक वर्ड यूज किया जाता है रेंज, तो रेंज को हम लोग आर से डिनोट करते हैं, चाहो तो तुम्हारी मर्जी एक्स यूज कर सकते। अब you x, you x में रहने तो ज़्यादा बेटर है। टाइम, तो यहाँ तक को हम क्या बोलते हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट, तो कैपिटल टी से लिखा कर time of flight. A x क्या होता है, जीरो हो गई, यही रेंज है, ठीक है। जिसको याद नहीं है, फॉर्मूला याद नहीं करना है, वो ऐसे बना सकता है, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, या तो यहीं पे छोड़ दो। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, इसको याद कर लेते हैं। याद करोगे तो अगर बेसिक बातें पूछेगा तो हो सकता है कहीं ना कहीं फंस जाओगे, इसलिए दोनों चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। अब टाइम ऑफ फ्लाइट कितना याद किया था, T two U Y upon G. अब you x को हम लोग या तो ये भी बच्चे याद कर लेते हैं चाहो तो, ठीक है ना, लेकिन फिर भी तुम ये याद नहीं करते हो, तुम you x की वैल्यू रख देते हो, u cos theta, u y की वैल्यू रख देते हो, you sine theta. अब इसको सॉल्व करके तुम क्या लिख देते हो, रेंज की वैल्यू you और यू क्या हो गया, u square, two sine theta into cos theta क्या होता है बेटा, साइन टू थीटा होता है अपॉन जी। तो ये एक रेंज का फॉर्मूला तुम याद करते हो, लेकिन मेरी मानो तो अगर तुम्हें याद नहीं हो पा रहा है तो तुम रेंज को क्या कर लेना, एक्स में डिस्कस कर लेना, तुम्हारे सामने फॉर्मूला होगा और ये आना चाहिए क्योंकि बेसिक बातें कभी भी पूछा जा सकता है बीच से, तो आपको ये कंफर्म रहना चाहिए कि कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करते हैं, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूला बेसिक चीज़ें जो अभी हमने आपको बताया।